नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं Agritech Guruji और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश जाट। दोस्तों दो दिन पहले हमने स्टोरी लगाई थी कि हमने अफीम के खेत में मिनी स्प्रिंकलर लगाए हैं, जो कि आपको ये दिखाई दे रहे हैं। ये इंस्टॉल हो गए हैं, लगभग ये दस आरी क्षेत्रफल का लाइसेंस मिला है गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें हमने लगाया। वैसे तो नॉर्मल अगर आपको स्प्रिंकलर लगाने तो आप बिजाई से पहले लगा सकते हैं, लेकिन हमने वो नहीं लगा के बाद में लगाए हैं। अभी अफीम आपको दिखाता हूँ, ये हो गई है, ये दिख रही होगी आपको, बीस अक्टूबर के दिन इसकी बिजाई करी थी। तो ये तो बात हो गई दोस्तों अफीम की। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आखिर स्प्रिंकलर लगाने की क्या ज़रूरत है। एक तो अगर जर्मिनेशन के टाइम पे आप लगाते हो तो जर्मिनेशन एक जैसा होता है, जैसे कि क्यारी से इस तरह पानी छोड़ के पिलाना पड़ता है, तो उसमें बहुत सी बार क्या दानों का छिड़काव किया जाता है, तो यहाँ से ऐसे बह के चले जाते हैं, तो वहाँ पे जर्मिनेशन होता नहीं है। एक फ़ायदा तो वो हो गया। दूसरी चीज़ करें तो अभी मिड नवंबर होने को है और गर्मी अभी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होने की वजह से अफीम के पौधे बहुत नाजुक रहते हैं तो ख़त्म हो जाते हैं। तो उसके लिए दिन में जैसे आधा घंटा पौन घंटा चला दो तो हल्की सी नमी रहती है, तो उससे ठंडक बन जाती है। दूसरी चीज़, जब गर्मी ज़्यादा होती है तो फड़का लगने की दिक्कत भी आती है, तो उस फड़के की दिक्कत के लिए भी स्प्रिंकलर बहुत बढ़िया काम करते हैं। ये तो हो गई अभी की बात। जब ये थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी उसके बाद में स्प्रिंकलर चलाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं रहेगी, क्योंकि उसके बाद सीधी पिलाई करनी पड़ेगी। ये तो अभी तक की बात होगी। अब बात करें आगे की, तो आपको पता है कि जनवरी या फरवरी फर्स्ट में या दिसंबर में शीतलहर बहुत चलती है, और जब शीतलहर चलती है तो उसको बचाने के लिए बहुत प्रकार के जतन किए जाते हैं। कुछ स्प्रे वगैरह भी किए जाते हैं, अफीम में शायद किसान करते नहीं है वो स्प्रे तो, लेकिन जैसे धुआं करना वगैरह उस टाइप से करके आपको शीतलहर या पाला पड़ने के प्रकोप से फसल को बचाना होता है। उस वक्त ये स्प्रिंकलर क्या काम करेंगे कि रात को तीन बजे चार बजे के आसपास या रात को बारह बजे जब भी आपको टाइम मिल जाता है एक दो बार, तो रात को आप दस मिनट के लिए अगर इन स्प्रिंकलर को आप चला देते हो तो जो भी शीतलहर का प्रकोप होता है, यानी जो पत्तों के ऊपर बर्फ़ सी जो गिरी रहती है वो नीचे गिर जाएगी धुल के। गर्म पानी आएगा रात को, बोरिंग का पानी आएगा, थोड़ा सा गर्म आएगा तो पत्ते एकदम क्लीन हो जाएंगे, तो शीतलहर के प्रकोप से बच जाएंगे। दूसरी चीज़, कभी कभार क्या होता है कि हमें ज़्यादा मात्रा में पानी देना नहीं, कम मात्रा में पानी देना है, तब भी हम इसमें स्प्रिंकलर चला के थोड़ी सी नमी इसमें दे सकते हैं। और दोस्तों अगर अगले फ़ायदे की तरफ बात करें तो होता क्या है, बहुत सी बार पत्तों पे बहुत सी बीमारियां आ जाती है, जैसे मच्छर वगैरह बैठ गए तो हम उसमें कोई स्प्रे करेंगे। उससे पहले अगर स्प्रिंकलर लगे आपने चला दिए <coughs> तो पत्ते एक तरह से बिल्कुल साफ हो जाएंगे धुल के। उसके बाद आप कोई भी दवाई स्प्रे करेंगे तो उसका असर तुरंत होता है, उस जगह भी ये काम आते हैं। बात की जाए अगर दस सारी क्षेत्रफल में ये है अफीम, इसमें कितना खर्चा आया तो ज़्यादा कोई महंगा खर्चा तो था नहीं, क्योंकि अट्ठारह के आसपास कुछ स्प्रिंकलर लगे हैं और ये पाइप लगी है जहाँ पे हमने इंस्टॉल करें इसको। बाकी तो बड़े स्प्रिंकलर वाले पाइप थे, उनसे हमने ये कर लिया। बाहर एक ज़्यादा पानी आता है, साढ़े सात एच पी से आता है, तो वहाँ पे आउटर वाल लगा दिया तो पानी का प्रेशर को यहाँ से कंट्रोल कर लिया जाता है। दस ग्यारह बारह हज़ार के आसपास के खर्चे में अगर आप भी लगाना चाहते हैं तो आधा बीघा के दो या दस आरी उसमें आप भी लगा सकते हैं। बाकी जब अगला प्रयोग होगा इनका तब उसके बारे में डिटेल्स आपको वीडियो बना के बताएंगे। फिलहाल के लिए वीडियो कैसा लगा comment करके बताओ। फेसबुक पे देख रहे हो तो मैं फॉलो करो, यूट्यूब पे देख रहे हो तो मैं सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, comment करो। धन्यवाद। मिलता हूँ दोस्तों बहुत ही जल्द एक नए वीडियो में। जब तक के लिए जय जवान जय किसान।